वीडियो में हम लोग देखेंगे UPSC CDS की एक नई vacances आईए UPSC CDS बन के लिए तो 2021 की नई vacances ये होने वाली है 2021 का नया batch जिसमें हम लोग आज के वीडियो में देखेंगे इसका syllabus क्या होगा तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले कुछ वाते कहना चाहूंगा कि जिन दोस्तों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजेगा और पास में जो बल आइकन होता है उसको भी दबा लें तक याने वारे टाइम में आपको वीडियो की नोटिविकसन टाइम टो टाइम मिलती रहे चलिए स्टार्ट करते है आज का वीडियो तो गाइस देखिए आज के सेसन में जो टॉपिक आएंगे जो सब्जेक्ट आएंगे वो बता देता हूँ तो तीन सब्जेक्ट होंगे आपके CDS1 के लिए एक तो जी के जनल नौलेज जिसे कहते हैं सामान गयान दूसरा होगा प्रारंबिक गड़ी जो की होगा 10th level पर वेस और उसके बाद अंग्रेजी इंग्लिस तो गाइस देखिए सामान गयान से 100 number के question होगे और total जो time आपको मिलेगा time duration इसके लिए 2 घंटे का होगा और जो प्रारंबिक गड़ित होगी वो भी 100 marks के होगी और ये भी 2 घंटे का होगा उसके बाद इंग्लिस की बात करते हैं ये भी 100 question होगे जो की 2 घंटे का होगा अब हम लोग topic बाइस देख लेते हैं कि कौन से subject से कैसे कैसे topic आएंगे देखे सामान ग्यान में आपका जोग्राफी पूचा जाएगा मतलब भुगोल फिर इतिहास जिसमें प्राचिन इतियास मदेकालन इतियास और आदुनेक इतियास से question होगे उसके बाद आर्थ सास्त एकनॉमी फिर देखे साइंस से क्या आएंगे physics chemistry biology ओके और गाई समसामा है कि मतलब current affairs से भी आपके question बनने वाले हैं उसके बाद दोस्तों देखे पॉलिटी पॉलिटी तो जूटा जा रहा था पॉलिटी से भी आपके question बनेंगे अब गाईस देखिए हम लोग मैस का सलेबस देख लेते हैं मैस से जो topic होंगे वो 10th level based पे होंगे जिसमें पहला हो groups पे बेस आपके question आएंगे speed time and distance चाल समय दूरी इससे भी आपके question आने वाले हैं अब गाईस बात करते हैं SI and CI मतलब simple interest compound interest से भी आपके question आएंगे और log वाले जो question होते हैं उससे भी आपके question बनने वाले हैं निर्दे सांग जयमिती इससे भी question आएंगे रैखेक समय कराण इससे भी तोस्तों आपके question आने वाले हैं set theory आपने पड़ी होगी algebra में set theory ये भी आपकी आएगी technometry भी आएगी geometry भी आएगी और guys देखे mensuration common topic है और aesthetics ये दो चीज़े आपकी common है इससे भी आपके question आने वाले हैं okay अगर guys English की बात करते तो English में आपके topic जो आएंगे वो आएंगे tense आएंगे article आएंगे parts of speech इससे भी आपके question आएंगे जिसमें दोस्तों देखे parts of speech में आपके जो समले topic होंगे वो noun, pronoun, adverb, adjective ये सब हो जाएंगे sporting error मतलब गलती वाले जो चाटने होते हैं वो भी आएंगे, antonyms, synonyms ये भी आएंगे, one bird substitution ये भी आएंगे और active passive आपने पढ़ा होगा, active passive भी आपके आने वाले हैं और guys देखिए direct in direct जो की narration कहते है, narration से भी आपके question आएंगे, और बहुत से ऐसे comment topic हैं जो की आपके आएंगे और comprehensive भी आपने सुना होगा, वो भी आपका आएगा, तो guys आज किस वीडियो में इतने हैं, अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो please वीडियो को लाइक करें, share करें और चैनल को भी subscribe करें, और guys कोई भी question है, तो नीचे आप comment कीजे, मैं आपका reply जरूर दूँगा, thank you, ध